सौगत है आपका पिक्जल वेक्टर ग्राफिक्स में नमस्कार मैं हूँ सुमित और किप में हम देखेंगे कुछ सिंपल से स्टेप के साथ आप सोशल मीडिया के लिए बैनर किस तरह से बना सकते हो सो बहुत कुछ जानेंगे बहुत कुछ सीखेंगे आज की वीडियो में पर उस से बेले लाइक सब्सक्राइब शियर और कमेंट करना बिलकुल हम भूलें तो सौगत एक बर फिट से आप लोगों का आईए स्टार्ट करते हैं तो यहां पर मैंने एक शू का एमेज मैंने ओपन किया और इसका बैगराउंड को मैंने रिमूव कर दिया क्योंकि आज हम जो सोशल मीडिया के लिए बैनर बनाएंगे वो शू का बैनर बनाएंगे डिजाइन बनाएं कैसे बनाएं देखिए जरूरी नहीं है कि बहुत जादा क्रियेटिव चीज़े भी आप बनाओगे वो भी बहुत जादा अच्छी नहीं लगती है देखिए बहुत से लोग क्या करते हैं दुनिया वर के सारी चीज़े डाल देते हैं लेकिन वो भी इत कमी लोग है जो कंप्यूटर में या कंप्यूटर के स्क्रीन पर देखते हैं तो वो चीजे इतनी छोटी हो जाती है उन पर अतना ध्यान नहीं जाता है लोगा तो सिंपल से चीजे या फिर रीडेबल चीजों को ही आप यूज कीजिए ठीक है तो आज सिंपल सा कुछ स्टैप बताऊंगा जिससे आप एक खुशूरत सा बैनर बना सकते हो तो मैं इस इमेज का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में में दे दिया है आप जाओ तो डाउनलोड कर लेना तो देखिए मैं पहले आपको दिखा दूँ ये पहले कुछ इस तरह से था और अब ये कुछ इस तरह से हैं बैगराउंड को किस तरह से रिमूव करना है उसके लिए अलग से वीडियो है लिंक आपको हमेशा के तरह डिस्क्रिप्शन में मि इमेज की चारो तरफ एक बॉर्डर वाइट कलर का बन जाता है इसका मतलब आपने इमेज को सेलेक्ट करेंगे और एडिट में जाकर इसकी मैं कॉपी कर लेता हूं अब इसके बाद हम एक न्यू डॉक्मेंट करेंगे फाइल में जाएंगे न्यू कर रहा हूं और साइज बहुत ही इंपॉर्टन है पहले से सो समझ के डिसाइड कर लीजिए कि आपने साइज क्या लिना है बाद में छोटा बड़ा करेंगे तो वो पिक्जलेट हो जाएगा ठीक है तो मैं यहां पर साइज ले लेता हूं 1080 by 1080 with and hide में सोशल मीडिया के लिए हम स्क्वार बैनर बना है ठीक है और ओके कर दीजिए तो हमारा एक डॉक्मेंट क्रियेट हो जाता है मैं यह करूँगा कि जो हमने वो शू का लेयर की कॉपी किया था उसको यहां पे मैं पेस्ट कर दूँगा उसके लिए सिंपली कॉपी तो हमने किया हुआ है एडिट में जाएंगे पेस्ट एस इसको लिए मैंने क्लिक किया और बहुत बड़ा इमेज है बहुत हाई-resolution का इमेज है तो मैं यह कर रहा हूं कि जी मैं इसको तुड़ा सा चोटा कर लूँगा तो इसको तो इसको कर सकते है ठीक है कुछ इस तरह से तो देख लिजए आपको कितना बड़ा या कितना च्छ अब आ जाते हैं नीचे वाले background वाले layer पर select रखेंगे और कोई background का color select कर देंगे ठीक है मैं foreground में आ रहा हूं और background भी मैं कुछ इस तरह का grey लूँगा कुछ ऐसे और ok कर रहा हूं फिल करने के लिए control, आपके m key के साथ में comma है थोड़ा ज्यादा डाग लग रहा है थोड़ा सा और मैं इसको light करने हूंगा कुछ इस तरह से और ऐसे i think यह ठीक है थोड़ा सा और मुझे light करना चाहिए कुछ इस तरह से और हाँ यह बिल्कुल ठीक है alright so मैं यह करूँगा कि अब कुछ text type करेंगे तो text के लिए यहां पर text tool ले लेते हैं और यहां click करेंगे कुछ भी आप type कर लीजी जो आपको type करता है तो like मैं shoes type कर रहा हूं so यहां पर आपको नहीं दिखा दिर होगा मैं क्या type किया क्योंकि same color है background के जैसा तो मैं control इस all select करूँगा और तो यहां पर आ जाएंगे change color में और यहां से मैं white ले रहा हूं ठीक है मैं जैसी हो कि करूँगा color change हो गया पर font भी मैं change करूँगा तो font change करने के लिए चाहओ तो आप यहां से कर सकते हो आप जाओ तो यहां से भी कर सकते हो अगर यहां से करेंगे तो यहां क्लिक कर लीजिए यहां के लिए मैं जो font use करूँगा मैं थोड़ा सा condensed font use करूँगा तो condensed font में मैं देख लेता हूं क्या है मेरे पास so मेरे पास condensed font में रोबोटो condensed है मैं यह use करूँगा यह free font है free google के font में आप रोबोटो condensed मिल जाएगा तो मैं यहां से ले लेता हूं I think यह ठीक रहेगा थोड़ा सा italic आ गया तो मैं यह वाला लेके देखता हूं यह बिल्कुल ठीक है right so मैं यह कर रहा हूं कि जी इसको अब मैं बड़ा करूँगा तो बड़ा करने के लिए आप देख लीजी कि आपको कितना बड़ा चीए मैं इसको करूँगा जी करीबन 300 pixels में and enter और यह बड़ा हो गया ठीक है जी I think यह ठीक ठाक लग रहा है मुझे so मैं यहां से लूँगा move rule तो यह apply हो जाता है अब जाओ तो इसको उपर दीचे दाए माय जहां आपको रखना आप रख सकते हो like मैं इसको यहां कहीं रखूँगा या फिर यहां कहीं ठीक है इसी कही layer का मैं copy करूँगा right click and duplicate layer यहां गया all right so duplicate होने के बाद यहां जाएंगे और इसको चाओ तो आप control की press करते हुए नीचे के तरफ थोड़ा सा लेके आएंगे थोड़ा सा इनके बीच में gap होना चाहिए बहुत जादा में मत रखिए पुरा सा लग गया तो मैं यह करूँगा कि जी मैं इन दोनों को merge कर देता हूं ठीक है right click करके merge down कर रहा हूं तो यह देखिए जी कुछ इस तरह से हो गया अब एक और इसका duplicate करूँगा duplicate layer और control की press करते हुए मैं इसको नीचे की तरफ लेके आ रहा हूं थोड़ा समय इसमें gap रखिए कुछ ऐसे लेकिन एक चीज़ का धियान रखिए किसी में ज्यादा किसी में कम मत करिए I think मुझे ठीक लग रहा है अब इन दोनों को भी मैं merge करते हूं merge down तो यह लिजिए जी यह merge हो गया अब इसको मैं कहीं center पर लगा दुआ तो यहां से move tool लेके आप देख लिजिए आपको कहा लगाना है I think मैं यहां कहीं लगा देता हूं इसको कुछ इस तरह से अब यह करेंगे जी इसको शू के नीचे लेके जाएंगे एक step नीचे तो यह आ गया जी नीचे थोड़ा सा और इसको मज़दार मना सकते हैं मज़दार मनाने के लिए हम यह करेंगे कि जी यहां से ले लेते हैं wrap transform tool को ठीक है जी wrap transform tool को ले लिया मैं यहां से पहले मैं reset कर दूँ आपको बता दूँ यहां से आप size अपने मताबग ले लीजिए आपको brush कितना बड़ा चीए कितना चोटा चीए like मैं इसको यहां पे रख रहा हूं ठीक है जी 512 के असपास बागी सब जो आपको by default मिलता है मैं अभी reset किया है by default वाला ही value मैं use करूंगा ठीक है करेंगे क्या जी यहां से देखिए top right से bottom left तक आप ड्रैग करेंगे कुछ इस तरह से ठीक है अब देखिए बड़ा ही मज़िदार सा आपको effect मिलेगा मैं कुछ इस तरह से कर रहा हूं ऐसे sorry एक बार फिर से कोशिश करें ऐसे करके यू करेंगे अच्छा एक problem और आ रही है देखिए जैसी मैंने ड्रैक किया यहां पर आपको cut किया हुआ नजरा रहा है ठीक है मैं कुछ इस तरह से नहीं चाहता हूं अगर इस तरह के problem आपके भी आती है तो इसका solution है मैं control z से undo करूंगा मैं move to layer हूं select रखेंगे इसी layer को ही और यहां पर आ जाए रहा हूं और कुछ इस तरह से मैं इसको track कर रहा हूं अब देखिए कुछ इस तरह से आपको मिलेगा ठीक है मज़दार है ना तो मैं undo करूंगा फिर से और मैं यहां से इसको track करूंगा कुछ इस तरह से I think यह जादा मज़दार लग रहा है ठीक है और इसको मज़दार मनाने के लिए मैं यह करूंगा कि जी मैं यह जो शू है और इसका जो mask है मैं दोनों को merge कर दूंगा rightly कर रहा हूं मैं इसी के ओपर और यहां पर आ जाएंगे apply layer mask पर हम क्लिक करेंगे तो यह दोनों merge हो जा करते हुए इस में drop shadow भी apply करेंगे तो drop shadow के लिए filter में जाएंगे और light and shadow और यहां से लिए drop shadow मैं reset करके आपको दिखा दूं तीजी मैंने reset कर दिया और यह जो by default वाला यह वाला use मत कर लेना यह बहुत ही odd सा लगता है बहुत ज़्यादा डार के इतना ज़्यादा डार use करन यह natural नहीं लगता है तो मैं यह करूँगा कि थोड़ा सा तो मैं blur इसका बढ़ा दूँ मैं 15 के असपास इसको रखूँआ ठीक है opacity को थोड़ा सा में कम कर दूँआ इतना ठीक है अब देखिए पहले कैसा था अब कैसा है ठीक है तो यह कुछ इस तरह से direction चाहो तो थोड़ सा में change करूँगा I think यह ठीक रहेगा right तो देखिए हमें कुछ इस तरह से मिल जाता है उसके बाद हम यह करेंगे कि यहां पर आप चाहो तो कुछ और टैक्स भी लगा सकते हूं like एक और मैं टैक्स लिख लेता हूं क्लिक कर रहा हूं exclusive मैं टाइप कर रहा हूं कंट्रोल ए से all select करेंगे गर्वाजी black कुछ इस तरह से font भी चाहो तो आप change कर सकते हूं तो font यहां पर मैं थोड़ा सा लग लूँगा मैं font एक बार देख लेता हूं कौन सा सही रहेगा मैं यह करूंगा जी थोड़ा सा script font लगाने की कोशिश करूंगा तो यहां से मैं ले लेता हूं black signature ठीक है कुछ इस तरह से चाहो तो इसका भी आप बड़ा चोठा कर सकते हूं मैं थोड़ा सा और बड़ा स्को कर रहा हूं और कुछ इस तरह से ठीक है जी और मैं यहां से मूव तूल हूंगा यह अपलाई हो जाएगा चाहो तो आप इधर उधर मूव कर सकते हो या फिर एक काम यह करेंगे यूनिफाइड ट्रांस्वां टूल लेंगे इस पर क्लिक करेंगे चाहो तो थोड़ा सा आप रोटेट भी करा सकते हो ठीक है रोटेट कराना है तो याद रखिए यह जो मौस का कलसर है इस फ्रेम से बाहर होना चाहिए तब ही आप रोटेट कर पाऊ ठीक है मैं इसको ट्रांस्वां अब देखिए और इसको मज़दार मनाना है तो और मना सकते हैं मैं यह करूंगा जी वापस आ रहा हूं थोड़ा सा नीचे नीचे वाला जो बैग्राउंड लेर है इसको सेलेट करूंगा एक ट्रांस्परेंट लेंगे न्यू लेयर में मैं क्लिक कर रहा हू और मैं यह करूंगा जी यहां से मैं लूँगा रेक्टेंगल सेलेक्ट टूल शिप्ट की प्रेस करते हैं स्क्वाइर में ट्रा कर रहा हूं ऐसे करके अब स्क्वाइर को आपने जहां रखना है अभी मूव कराके रख लीजिए लाइक मैं इसको कहीं सेंटर में यहां कहीं रख रहा हूं, ठीक है, सिंपल सा हम डिजाइन बना रहे हैं, कोई बहुत जादा क्रेटिव चीज मैं नहीं बना रहा हूं, जैसे कि मैंने का कि बहुत सिंपल बनाना है, तो सिंपली मैं यह करूँगा कि जी इसमें ग्रेडियंट मैं अपलाई करना हूं, तो ग्रेडियंट चार, दो से कई जादा भी आप पॉइंट वरा सकते हो तो इस वाले पॉइंट में मैंने ये वाला कलर लिया है, चाओ तो आप कोई दूसरा भी कलर ले सकते हो, लाइक ये ये, या कोई दूसरा, जैसा मर्जी आपको लेना है, आप वो ले सकते हो ठीक है जी, मैं कुछ इस तरह कर ले रहा हूँ चेंज कर रहा हूँ, और ये वाला पॉइंट को सेलेक करेंगे, तो इसको या आप चेंज कर सकते हो, कुछ इस तरह से या पर कुछ इस तरह से या फिर कुछ इस तरह से तो जैसा आपको ठीक लगे, वैसा आपकर लेना है, ठीक है, मैं OK कर रहा हूँ, और देखे, यहाँ पर जब आप ग्रेडियंट अप्लाई कर देंगे, उसके बाद या तो एंटरप्रेस कर लीजिए, या फिर मूव डूल ले लीजिए, तो यह अप्लाई हो जाता है, अब य देखे, इसमें थोड़ा सा और मज़दार इसको बनाने के लिए, इसी को सलेक्ट रखेंगे, अब जाएंगे हम फिल्टर में और यहाँ पर आ जाएंगे, डिस्ट्रॉट और यहां से ले ले लेंगे, रिपल, रिपल मैं ले रहा हूँ, और यहां से मैं रिसेट कर रहा सबसे पहले हम यह करेंगे, अप्लिटूट को थोड़ा समय कम कर रहा हूँ, अब देख लिए आपको ज़रूर नहीं है, ऐसा ही रखना है, तो आप चाओ तो ऐसे भी रख सकते हो, बहुत जादा नहीं करेंगे, बुरा सा लगएगा, इतना भी रख सकते हो, जैसे आपको रखना है, ठीक है जी, पेरियोट को थोड़ा समय कम कर रहा हूँ, या कुछ इस तरह से, ठीक है, 84 के असपास, और पे शिप्ट को थोड़ा समय को बढ़ा देंगे, I think ये ठीक रहेगा, सही है जी, अंगल आप देख लिए आपको कैसा रखना है, मैं थोड़ा सा इसको चे रहा है, ठीक है, अब देख लिए आपको ऐसा अगर रखना है तो रख लिए या कोई और शेप बना कर भी आप अप्लाई कर सकते हो, जरूरी नहीं है, स्क्वाइर में ही आपने करना है, और ओकी कर देंगे, तो ये देखिए जी, हमारा बहुत ही सिंपल से स्टेप के साथ एक सोशल मीडिया के लिए हमने शूब बेंदर बना लिया, उसके बाद आप चाहो तो यहां कुछ और टैक्स वगरा लगा सकते हो, कुछ सोशल मीडिया के आइकन्स वगरा नीचे लगा सकते हो, बाइ नाओ का बटन भी आप बना कर लगा सकते हो, तो हैना मज़ेदार सा और बहुत ही आसान सा आगे भी चलके मैं और भी आसान से टेकनीक कुछ लेके आऊंगा, कुछ ट्रेंड डिजाइन के भी हम उसी तरह से बनाएंगे, कि वो बनाया कैसा जायता है, कुछ सिंपल से स्टेप के साथ, तो उमीद करता हूँ कि आज का टुटोलर आपको पसंद आगो, पसंद आए तो लाइस जरू कीजिए, सब्सक्राइब ने किया, फॉस्ट आवाए मेरे चाल पे तो प्लीज सब्सक्राइब, जरू कर लिजिए, कि दिवी तरह कॉश्चन वीडियो से रिलेटेड अब मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, अगले गेम के